आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की फोटो कीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ तो इसको बोलेंगे हम Interhalogen Compound 2 Halogen 2 Halogen जब मिलकर 2 Halogen जब मिलकर एक Compound बनाएंगे तो इसको हम बोलेंगे Interhalogen Compound लाइक मेरा ICL-3 यह मेरा क्या है? एक Interhalogen Compound है Interhalogen यहां पर मेरा जो आयोडिन है और जो मेरा क्लोरिन ही यह दोनों Halogen है यह दोनों मिलकर मेरा क्या बना रहे है ICL-3 बना रहे है इसलिए यह मेरा क्या हो गया? Interhalogen Compound तो यहां पर मुझे पुछा गया है XX5 मतलब मेरा यह X5 मुझे पुछा गया है तो अगर मैं इसका एक्जाम्पू दो तो मेरा क्या आएगा ICL-5 यह के जगे I ले लिया और X के जगे CL ले लिया तो इसका जो मेरा आयोडिन का outer cell, valence cell में कितना अलेटन होता है? 7 प्लॉस इसका मेरा क्लोरिन कितना डोरेंट करता है? 5 तो यह मेरा total electron कितना हो गया? 12 तो 12 आ गया तो इसका क्या हो जाएगा? HP3 D2 अगर यह जो मेरा 12 आया जो मेरा 12 आया इसके में अगर मैं 2 डिवेट कर दूँ क्योंकि मेरा एक bond formation होने के लिए 2 electron की ज़रूवत रहता है तो यहाँ पर मेरा 2 डिवेट करने से कितना आएगा? 6 आएगा तो यहाँ पर मेरा कितना है? 6 है तो अगर मैं इस से यह जो मेरा 5 है यह x 5 तो यहाँ पर मेरा bond कितना है? 5 क्योंकि यहाँ पर मेरा bond 5 है लेकिन यहाँ पर मेरा क्या आ रहा है? 6 आ रहा है तो यहां पर मैरा क्या होगा 1 loan pair मेरा 5 bond है और एक loan pair है तो इसका hybridization क्या हो जाएगा SP3 D2 तो मेरा option में SP3 D2 कहां पर दिया गया है यहां पर मेरा SP3 D2 यह मेरा 2 होगा यह मेरा D नहीं होगा इसपी थ्री डीटू अपर नमबर वान में दिया गया है लेकिन यहां पर मेरा कोई भी आप्शन शाहि नहीं है तो इसका आंसर क्या हो जाएगा मेरा एसपी थ्री डीटू थेंक यू